अब देखिए आगे जो आने वाला और भी इंटरेस्टिंग आने वाला है और इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। ये क्वेश्चन में बहुत जगह यूज होता है हमारे स्टूडेंट, तो इस चीज़ को मार्क कर लीजिएगा और नोट डाउन कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट, ठीक है। देखिए ये चीज़ तो आपका बहुत जगह यूज होने वाला है, है ना, A P G P, arithmetic mean, है ना, या आपको क्वेश्चन डोमेन वगैरह में, है ना, रेंज वगैरह फाइंड करने में इस तरह के प्रॉपर्टी यूज हो जाते हैं। तो क्या बोल रहा है, किसी नंबर में आप उसके रेसिप्रोकल अगर आप ऐड करते हो, किसी नंबर में आप उसके रेसिप्रोकल को ऐड करते हो तो वो नंबर का addition always greater than equal to two होता है। कब? जब वो नंबर आप ग्रेटर देन जीरो ले रही हो। और इक्वालिटी ये जो बात कर रहा हूँ वो तभी आएगा जब वो नंबर वन के बराबर होगा। ये क्या बोल दिए सर, तो चलिए एग्जाम्पल से देख लेते हैं, ठीक है। कि जैसे मान लीजिए मैं बोल रहा हूँ टू और प्लस वन बाई टू, तो टू को लिया और उसमें कुछ ऐड कर रहा हूँ तो हमेशा तो टू के बराबर, मतलब टू से तो बड़ा ही आएगा, टू से तो बड़ा ही आएगा, ठीक है। कोई भी नंबर ले लो, थ्री वन बाई थ्री, मतलब बेसिकली आपको ये ध्यान रखना पॉजिटिव में काउंट कर रहा हूँ, तो ये भी क्या होगा, हमेशा टू से बड़ा ही आएगा। किसी भी नंबर को आप जैसे बोलोगे सर मैं वन बाई टू को लूँगा तो इसका रेसिप्रोकल तो टू आएगा ही, वन बाई थ्री तो इसका रेसिप्रोकल थ्री आएगा, फोर लोगे वन बाई फोर तो फोर आएगा। तो एक किसी नंबर को ऐड करते हो जब आप उसके रेसिप्रोकल में, तो वो नंबर का एडिशन या तो दो से बड़ा आएगा या फिर उसके बराबर आएगा, दो के बराबर आएगा। और बराबर कब होगा, जब वन, तो वन का रेसिप्रोकल तो वन ही आता है, तो वन और वन क्या हो गए, टू हो जाएंगे, वन और वन क्या हो जाएंगे, टू हो जाएंगे, ठीक है हमारे स्टूडेंट। तो ये Inequality कब होगा, जब वो नंबर वन के ही बराबर होगा। जैसे यहाँ पे देखिए, ये तो आपको नंबर के फॉर्म में बहुत आसान लग रहा होगा, यही चीज़ को जब जनरलाइज कर दिया जाता है एक्स के फॉर्म में और पूछ दिया जाता है कि बताओ बाबू ये टू कब होगा, तो आदमी लोग उसको देखते रहता है, अरे कब होगा, सोचने लगते सोचने लगते हैं। तो अगर ये प्रॉपर्टी आपको ध्यान में है तो आप बिना सोचे आप उसको क्लिक करके मारोगे कि आंसर ये होगा। जैसे मैं बोलूँ x plus one by x, है ना, एक, तो अगर मैं किसी से पूछूँ, ठीक है, या आपसे कोई पूछे कि x plus one by x का रेंज क्या होगा, रेंज मतलब कहाँ से कहाँ तक जाएगा, interval पढ़ ही रहे हो आप, तो कहाँ से कहाँ तक इसका वैल्यू जाएगा, तो आप डायरेक्ट क्या बोलोगे, greater than equal to two होगा। मतलब ये टू पे क्लोज्ड होगा और इन्फिनिटी की जगह पत, कहाँ तक पता ही नहीं, अनंत जाएगा, तो इन्फिनिटी, तो इन्फिनिटी पे हमेशा ध्यान रखिएगा ओपन वाला साइन होता है। कौन सा साइन होता है, ओपन वाला साइन होता है, ठीक है। चलिए अब आगे हम लोग देखते हैं अगला प्रॉपर्टी क्या बोल रहा है, ए प्लस, फिर सेम है, देखिए सेम सेम चीज, लेकिन यहां पे ये बोल रहा है कि less than equal to minus two, तो कब कंडीशन चेंज है हमारे भाई, ए लेस देन जीरो है, मतलब जब आप वो नंबर निगेटिव काउंट कर रहे हो, जब वो आप नंबर निगेटिव काउंट कर रहे हो तो उसका जो वैल्यू होगा और उसके रेसिप्रोकल का एडिशन मिला के क्या आने वाला है, माइनस टू से लेसर आएगा या फिर माइनस टू के बराबर आएगा। बराबर कब, जब a equal to minus one. Obvious ही बात है, माइनस वन प्लस और उसका रेसिप्रोकल करोगे तो क्या होगा, माइनस वन ही आएगा, तो ये तो माइनस टू के बराबर होगा। तो Inequality जो है वो इक्वालिटी में तब बदलेगी जब ये माइनस वन लोगे, और नहीं तो हमेशा माइनस टू से छोटा ही होगा। ठीक है, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि ये टू से इन्फिनिटी मैं तब लिख रहा हूँ जब x ग्रेटर देन जीरो की बात कर रहा हूँ। यही से अगर बोल देता शुरू क्वेश्चन में कि x लेस देन जीरो है, तब आपका Inequality वाला ये चीज़ आंसर ऐसे आता, कैसे आता, माइनस टू से छोटा और उसके बराबर। तो कहाँ से स्टार्ट करते, ग्रेटर देन कहाँ से स्टार्ट करते हैं, माइनस इन्फिनिटी से, और माइनस टू पे क्लोज लगा देते, माइनस टू पे क्लोज। तो ऐसे आप रीड करने जान जाओगे। ठीक है, Inequality को कैसे लिख रहे हैं वो भी आप यहाँ पे सीख रहे हो कि कैसे इस चीज़ को लिखा जाता है। ठीक है, चलिए आगे हम लोग देखते हैं। आगे पॉइंट क्या बोल रहा है, आगे आपका पॉइंट बोला if x greater than two, अगर x को आप टू से बड़ा लेते हो। अब देखिएगा यहाँ मैं इसके रेसिप्रोकल का Inequality बताने वाला हूँ। ठीक है, आपको यहाँ दिख रहा होगा कि one by x greater than zero और लेस देन वन बाई टू, आखिर ये कैसे आया, तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। ठीक है, कैसे मैं इसको लिख रहा हूँ, लिखने का तरीका बता रहा हूँ स्टूडेंट, क्योंकि प्रॉपर्टी तो आप देख रहे होगे और समझ भी जाओगे हाँ ऐसे आता है, लेकिन रेसिप्रोकल वाला में एक प्रॉपर्टी ऐसा है जहाँ पे आपको गलती करेंगे और पक्का गलती करोगे। देखिएगा कैसे, इसमें प्रॉपर्टी की पहले बात कर रहा हूँ। X ग्रेटर देन टू मतलब बोलना क्या चाह रहा है आपको कि x ग्रेटर देन टू तो लेस देन कहाँ था भाई, टू तो चला जा रहा है, टू टू मतलब कहाँ, टू से बड़ा, तो टू से बड़ा तो कहाँ तक जाओगे, इन्फिनिटी तक पहुंचेंगे, उससे ज़्यादा कहाँ है, मतलब अनंत तक जाओगे। तो इन्फिनिटी पे तो हमेशा ओपन साइन रहता है, ओपन वाला, तो ओपन के लिए तो ये आप करोगे। ठीक है, लेस देन इन्फिनिटी तक जाओगे, x greater than two and less than infinity. अब देखिए वन बाई एक्स, तो वन बाई एक्स क्या होगा, कोई भी नंबर है उसका रेसिप्रोकल करोगे तो वो नंबर तो छोटा हो जाता है, है ना। तो यहाँ पे मैं बात करूंगा कि वन बाई एक्स जैसे ही आप इसको लिखोगे, वन बाई एक्स आप जैसे ही लिखोगे तो ये जो आपका इन्फिनिटी वाला है, ये जो ग्रेटर देन साइन इसकी इन्फिनिटी इधर, इधर तो ले, मतलब ये लेस देन जो साइन दिख रहा है बेसिकली, ये तो ग्रेटर देन साइन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये वन बाई इन्फिनिटी का रेसिप्रोकल क्या करोगे, one by one upon infinity क्या होगा, जीरो होगा। टेंस टू मतलब यहाँ पे क्या बोलोगे, जीरो, क्योंकि एक किसी नंबर को इन्फिनिटी से डिवाइड करोगे तो, तो बहुत ही बहुत ही छोटा नंबर जीरो के बराबर आ जाएगा। ठीक है, मतलब बहुत छोटा, तो जीरो से हम लोग इक्वेट करते हैं उसको। ठीक है, तो one by x greater than zero और लेस देन क्या हो जाएगा वन बाई टू, क्योंकि टू का रेसिप्रोकल क्या होगा वन बाई टू। तो ये पहले यहाँ देखिएगा Inequality वाला कैसे, इस नंबर को उठा के यहाँ रखें और इस नंबर को उठा के यहाँ पे रखें, जस्ट इसका रेसिप्रोकल Inequality को चेंज कर दी। ठीक है, इन्फिनिटी वाला इधर आया तो वन जीरो हो गया और टू वाला इधर आया तो वन बाई टू हो गया। तो टू इधर दिख रहा होगा कि एक्स ग्रेटर देन टू जा रहा था, लेकिन यहाँ देखो one by x less than one by two हो गया। ठीक है, तो ऐसे हम लोग चेंज करते हैं। और ये ये हमेशा ट्रेंड फॉलो तब होता है जब आपका नंबर दोनों साइड पॉजिटिव हो। देखिए ये वाला नंबर क्या पॉजिटिव है, ये दोनों का दोनों क्या पॉजिटिव, पॉजिटिव वाला रेंज में आ रहा है। टू से इन्फिनिटी नंबर क्या होगा, पॉजिटिव नंबर होगा। तो यहाँ मैं बता दिया कि नंबर दोनों साइड अगर पॉजिटिव हो तो यही ट्रेंड फॉलो होने वाला है। जो जनरली आप लोग करते हो कि किसी कोई नंबर है उसका रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा, उस नंबर से छोटा हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं ही बात कर दिया। जैसे यहाँ पे देख लीजिए x less than infinity, sorry x less than minus three दिख रहा होगा, x less than minus three. इसको आप पूरी की पूरी होल फॉर्म में लिखोगे मतलब तो कैसे लिखोगे, x less than minus three, x less than minus three मतलब अगर नंबर लाइन पे देखोगे तो देखिएगा कैसे लिखोगे इसको, माइनस थ्री से छोटा, माइनस थ्री से छोटा मतलब इधर तो जाना नहीं है, इधर जाना है, इधर जाना है, इधर जाना है, इधर, तो इधर जाना है तो क्या माइनस थ्री को इंक्लूड करूंगा, नहीं करने वाला हूं, तो इसके ऊपर तो ओपन रखिएगा। तो इधर कहाँ तक जाओगे, माइनस इन्फिनिटी तक, इधर कहाँ तक जाओगे, माइनस इन्फिनिटी तक। तो ये एक तरह से क्या हो गया, माइनस इन्फिनिटी पे तो अभी जस्ट बताया हमेशा, मतलब इन्फिनिटी या माइनस इन्फिनिटी हमेशा interval क्या होता है, ओपन होता है। और कहाँ तक जा रहे हो, माइनस थ्री तक, तो कहाँ ओपन रखना, क्लोज ओपन रखना है, क्योंकि इक्वालिटी तो दिया नहीं। तो ये आपका हो गया माइनस इन्फिनिटी से माइनस थ्री। अब इसको रेसिप्रोकल में कन्वर्ट कर रहे हो, तो रेसिप्रोकल में जैसे मैं कन्वर्ट कर रहा हूँ तो अभी मैंने क्या बताया, अगर दोनों के दोनों साइड सेम साइन है, मतलब दोनों के दोनों साइड क्या है, सेम साइन है, पॉजिटिव दोनों के साइड दोनों पॉजिटिव या दोनों के साइड दोनों निगेटिव, तो ये वाला नंबर बताइएगा कैसा है, निगेटिव वाला रेंज में, तो भी वही ट्रेंड फॉलो होने वाला है। मतलब वन बाई एक्स करेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिएगा माइनस इन्फिनिटी, यहाँ पे देखिए जस्ट मैं समझा रहा हूँ, इस चीज़ को अगर लिखोगे यहाँ पे, ठीक है, x greater than minus infinity और लेस देन माइनस थ्री। अब देखिए माइनस थ्री को इधर पटकने वाला हूँ और इन माइनस इन्फिनिटी को इधर पटकने वाला हूँ रेसिप्रोकल के साथ, तो वन बाई एक्स मैं लिख दूंगा, है ना। ये वाला लेस देन साइन था माइनस थ्री के लिए, तो इधर क्या हो जाएगा ग्रेटर देन, तो माइनस वन बाई थ्री, है ना। ये इसके साथ फिर इधर का काम कर लेंगे और माइनस इन्फिनिटी का क्या हो जाएगा zero, one upon minus infinity इस तरह से करोगे तो क्या होगा, जीरो हो जाएगा। तो निगेटिव वाला ही रेंज है, क्योंकि माइनस इन्फिनिटी ये वाला बात कर रहे हैं तो निगेटिव वाला ही रेंज है। तो मतलब दोनों का दोनों साइड अगर सेम साइन वाला चीज़ है नंबर जो है, या दोनों का दोनों पॉजिटिव, जैसे यहाँ पे देख लो दोनों का दोनों पॉजिटिव वाला काउंट हो रहा था, ठीक है, ये वाला चीज़ यहाँ पे देखो दोनों का दोनों निगेटिव, मतलब दोनों के दोनों जो नंबर है वो दोनों सेम साइन के हैं, इन, मतलब निगेटिव है तो निगेटिव, पॉजिटिव है तो पॉजिटिव, दोनों के दोनों पॉजिटिव, दोनों के दोनों निगेटिव। तो जो रेसिप्रोकल वाला में कम होता है वो कम ही होगा, ऐसा तो नहीं होगा। लेकिन देखिए अगला नेक्स्ट हमला आने वाला है, तो ध्यान से देखिएगा। अगर मैं बोलूं प्रॉपर्टी को नहीं देखिए, मेरे एग्जाम्पल को देखिए, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे पहले आप कंफ्यूज ना हो गए तो सीखोगे नहीं, कभी कभी कंफ्यूजन भी क्रिएट करना ज़रूरी हो जाता है। कैसे देखिएगा, मैं यहाँ से आपसे बोलूँ एक्स लेस देन टू की जगह मैं एक्स लेस देन थ्री लिख दे रहा हूँ, ठीक है। चलिए, तो एक्स लेस देन थ्री हो गया, तो ये तो आप श्योर शॉट अगर इसको आप नंबर लाइन पे देखोगे तो क्या बोलोगे आप, ये थ्री है बाई तो थ्री से छोटा चल जाना, तो ये तो माइनस इन्फिनिटी तक छोटा जाएगा, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा तो आएगा, थ्री पे ओपन कर दूंगा, बिल्कुल सही, कोई दिक्कत नहीं। तो अब ये बताइए, अगर मैं वन बाई एक्स आपसे पूछूं, वन बाई एक्स आपसे मैं पूछूं, ये तो माइनस इन्फिनिटी से बड़ा हो गया, ठीक है। वन बाई एक्स मैं आपसे पूछूं तो क्या बोलोगे सर? तो अभी आपने बताया था, क्या बताया था कि इसको वन माइनस इन्फिनिटी को इधर ले दीजिए, तो ये ग्रेटर देन वाला चीज़ जो इधर इधर आने वाला है, इधर है ना, इस तरह से वन बाई थ्री कर देंगे और इधर लिख देंगे ज़ीरो, ऐसे होगा क्या? ये तो उल्टा आ जाएगा। कभी ऐसा पॉसिबल होगा क्या कि वन बाई कोई एक नंबर जो वन बाई थ्री से बड़ा और जीरो से छोटा, ऐसा कैसे हो सकता है? ऐसा तो नहीं हो सकता। अभी तो आपने यही सिखाया सर, तो वो मैंने तब बताया था जब दोनों के दोनों साइड वो नंबर क्या हो, सेम साइन के हो, लेकिन यहाँ तो अपोजिट साइन के हैं। कैसे हैं? अपोजिट साइन के। तो जब कभी भी ऐसा आया, मतलब Inequality को यूज करके उसके रेसिप्रोकल के Inequality को बताना है और वो दोनों साइड सेम साइन का नहीं है, तब क्या करने वाले हैं, तब उस interval को आप ब्रेक कर दीजिए पॉजिटिव और निगेटिव में, मतलब होल के होल निगेटिव में, होल के होल पॉजिटिव में, जैसे मैंने यहाँ पे कर रखा है, देखिए, ठीक है। ये तो आपका जस्ट आंसर हो गया, ये चीज़ को मैं ध्यान दिया, ये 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 तो interval बता दिया ये चीज़। क्यों ऐसा कर रहा हूँ, क्योंकि दोनों को दोनों साइड अगर सेम साइन का नहीं है तो आपको सामने दिख रहा है ये गलत होने वाला है, Inequality फॉलो ही नहीं करेगा। तो अगर Inequality और उसके रेसिप्रोकल को फॉलो करना है, Inequality जो फॉलो कर रहा है और रेसिप्रोकल को फॉलो करना है उस नंबर के रेसिप्रोकल को, तो दोनों के दोनों साइड जो नंबर है वो सेम साइन के होने चाहिए, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे देखिए सेम साइन के हो गए ना, माइनस इन्फिनिटी से जीरो तो निगेटिव ही वाला है, जीरो से टू पॉजिटिव वाला है, समझ में आ गया कि नहीं? तो यहाँ पे हम लोग फिर मिस्टेक नहीं करेंगे, तो अलग अलग में ये टूटने वाला है, ठीक है। तो देखिए कैसे मैं बता रहा हूँ, आंसर कैसे इसका लिखेंगे वन बाई एक्स का, ठीक है। थोड़ा इरेजर बड़ा ले रहा हूँ, ठीक है, इसको तब आप लोग को अच्छे से यहाँ पे स्क्रीन पे बता रहा हूँ, ठीक है स्टूडेंट। चलिए तो तोड़ दिए यहाँ पे, कैसे तोड़े देखिए, चलिए टू का एग्जाम्पल उठा ले रहा हूँ। तो x लेस देन टू, तो x लेस देन टू में यहाँ पे बात हो रही थी कि सर ऐसे तो ये दिया हुआ है माइनस इन्फिनिटी से टू, तो इसको मैं किस में ब्रेक कर दिया, माइनस इन्फिनिटी से ज़ीरो और फिर ज़ीरो से टू, क्योंकि नंबर लाइन पे ये अगर आप देखोगे तो माइनस इन्फिनिटी से टू अगर ये आ रहा है, ठीक है, तो यहाँ बीच में जीरो भी है, तो जीरो में है तो यहाँ भाई ये वाला निगेटिव है, ये निगेटिव वाला रेंज है, निगेटिव वाला नंबर है, और ये पॉजिटिव वाला नंबर है, है ना, जीरो से सेपरेटेड है, तो ये निगेटिव का अलग उठा लिया, पॉजिटिव का अलग उठा लिया। अब यहाँ पे रेसिप्रोकल वाला फंडा अपनाऊंगा तो गलत नहीं होगा, क्योंकि यहाँ फॉलो ट्रेंड वही करेगा, निगेटिव के लिए जो काम करते थे पॉजिटिव के लिए जो काम करते, दोनों में दोनों साइन सेम साइन हो गए तो दिक्कत ही नहीं होगी। इसलिए जब दोनों में अगर ये अलग अलग आए साइन तो ऐसे काम करने वाला है, उसको डिस्क्रीट में तोड़ दीजिए, अलग अलग interval में, मतलब पॉजिटिव और निगेटिव में तोड़ दीजिए, ठीक है। और आपको वो जो पिछले बार प्रॉपर्टी यूज़ की है वही फॉलो करना है, ठीक है। तो यहाँ आपको दिख रहा होगा कि वन बाई एक्स कैसे वैरी किया, तो चलिए यहाँ पे तोड़ दिया। अब वन बाई एक्स क्या होगा, सेम चीज़ देख लीजिए, अगर ये टूट गया तो क्या होगा, ये वाला चीज़ को, है ना, यहाँ पे ये वाला चीज़ को इधर उठा के ले जाने वाले, ठीक है। तो माइनस इन्फिनिटी को आप इधर ले जाओगे तो वन अपॉन इन्फिनिटी, मतलब वन अपॉन माइनस इन्फिनिटी क्या लिखोगे, जीरो लिखोगे, ठीक है। और वन अपॉन जीरो, तो वन अपॉन जीरो बेसिकली ये जीरो कौन सा वाला है, जीरो निगेटिव वाला है, x tends to zero negative, x tends to zero negative वाला है, तो वो तो माइनस इन्फिनिटी देगा ना, x tends to zero negative पे वन बाई एक्स क्या होगा, वन बाई एक्स क्या होगा, tends to minus infinity, tends to minus infinity, तो माइनस इन्फिनिटी से जीरो होने वाला है, ठीक है। अब पॉजिटिव वाला टर्म है तो पॉजिटिव वाला में क्या करोगे, वन बाई एक्स करोगे तो ये तो वन बाई टू इधर आ जाएगा, ये वन बाई टू इधर हो जाएगा, और ये वन बाई जीरो करोगे क्या होगा, इन्फिनिटी होगा, क्योंकि ये पॉजिटिव वाला x tends to zero positive पे वन बाई एक्स क्या होगा, इन्फिनिटी होगा, तो वन बाई एक्स पे क्या आ जाएगा, इन्फिनिटी हो जाएगा, तो ये वन बाई टू और वही इन्फिनिटी आ जाएगा, तो ये वाला ट्रेंड फॉलो होगा। ये चीज़ समझे ना स्टूडेंट कैसे मैंने लिखा। अब इसको अगर आप इस तरह से ओपन ब्रैकेट ये वाला यूज करना चाहते हो, Inequality का साइन यूज करके ब्रैकेट यूज करना चाहते हो, तो आप ऐसे लिख सकते हो, माइनस इन्फिनिटी से zero union one by two से इन्फिनिटी, क्योंकि ये दो टर्म में टूट गया। और बोलेंगे ये दोनों को सेटिस्फाई कर रहा है, माइनस इन्फिनिटी से जीरो और जीरो, सॉरी माइनस इन्फिनिटी जीरो और वन बाई टू से इन्फिनिटी, तो ये चीज़ हो गया। देखिए माइनस इन्फिनिटी से जीरो और आपको वन बाई टू से इन्फिनिटी, ये वाला ऐसे भी नहीं था, ये तो काउंट ही नहीं है, ठीक है। तो या तो ये वाला रेंज होगा या तो ये वाला रेंज होगा, ठीक है स्टूडेंट। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब देखिए अगला जो प्रॉपर्टी है वो क्या है, स्क्वायरिंग एंड Inequality. ये भी बहुत ही इंटरेस्टिंग है और कंफ्यूजन अक्सर करता है। क्यों कंफ्यूजन करता है देखिएगा, ये मैं स्क्रीन पे सामने क्या लिखा हूं, if a less than b then a square less than b square. क्या आप मानते हो कि ये हमेशा फॉलो करेगा? मैं बोलूंगा always not followed, does not follow always. कैसे, देखिए मैं एग्जांपल से आपको बताने वाला हूं ये क्यों ऑलवेज फॉलो नहीं होता है। चलिए इस एग्जांपल को पिक कर लीजिए, दिख रहा है टू लेस देन थ्री, बिल्कुल सही है, आप मान सकते हो टू लेस देन थ्री, हाँ सर सही है। तो मैं बोल सकता हूँ फोर लेस देन नाइन है, बिल्कुल सही है सर। तो अब देखिए ये एग्जाम्पल अगर मैं पिक करता हूँ minus four less than three, सही है, माइनस फोर तो छोटा होता है थ्री से, लेकिन जब आप स्क्वायर करोगे तो क्या सोलह नौ से छोटा होता है? सर ये तो नहीं होता है।
तो खा गए ना गच्चक का कि ये ट्रेंड हमेशा फॉलो नहीं होता, नंबर पे डिपेंड करेगा, ध्यान दीजिएगा। तो वहाँ पे आपको केयरफुल रहना पड़ेगा, वहाँ पे आपको केयरफुल रहना पड़ेगा, ठीक है। क्यों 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 क्यों, फिर से वही फंड आ रही है, बीच में जीरो आने वाला है, दिख रहा है ना, ये इधर निगेटिव, ये इधर पॉजिटिव। तो जहाँ पे चेंज वाला चीज आता है ना भाई, तो आपको भी चेंज हो जाना है, तो यहाँ पे चेंज हो जाएगा, ठीक है। इस केस में क्या मैं बोलूँगा, ठीक है, ये लेस देन था आ रहा था, लेकिन ये तो बड़ा वाला हो गया, छोटा तो नहीं ना बोल सकता हूँ, सिक्सटीन लेस देन नाइन थोड़ी बोलूँगा, ये तो बड़ा वाला पे सही होगा ना, ये तो बड़ा लिखा हुआ है तो सही है, मैं लेस देन की बात कर रहा था तो ये तो गलत होगा ना। तो Inequality फॉलो वही नहीं होगा, ठीक है, स्क्वायरिंग पे ध्यान रखिएगा, ऑलवेज नॉट फॉलो होगा। अब देखिए इसमें देखिए x greater than two, x greater than two, दोनों साइड स्क्वायर करते हैं, अक्सर बच्चे, अक्सर बच्चे इसमें कंफ्यूजन करते हैं और हमेशा रॉन्ग करते हैं। X square greater than four सही है, चलिए बिल्कुल सही मान रहा हूँ, ठीक है। अब एक्स लेस देन टू ले लिया तो क्या बोलोगे, x square less than four, ऐसा एक्स स्क्वायर अगर लेस देन फोर, इसका मतलब क्या बोल रहे हो, वो नंबर एक्स स्क्वायर को आप क्या बोल रहे हो, फोर से छोटा, फोर से छोटा, तो फोर से छोटा तो निगेटिव वाला भी नंबर होता है, तो क्या किसी का स्क्वायर निगेटिव हो सकता है क्या, नहीं हो सकता। तो फिर से ये ट्रेंड फॉलो नहीं हुआ ना। तो कहने का मतलब है कि नंबर देखिए यहाँ पे ये फॉलो क्यों हो गया, क्योंकि ये पॉजिटिव ही वाला ही था, देखो टू से इन्फिनिटी जा रहा था, ये वाला नंबर टू से इन्फिनिटी जा रहा था, और ये वाला नंबर में देख रहे हो ना माइनस इन्फिनिटी से टू में क्या आ रहा है, पॉजिटिव नंबर भी आ रहे हैं और निगेटिव नंबर भी आ रहे हैं, इसलिए Inequality वहाँ पे फॉलो ट्रेंड सेम नहीं कर रहा है, ठीक है। ये मैं ये बोलना चाह रहा हूँ कि अगर आप x को यहाँ पे इस तरह से लिखोगे माइनस इन्फिनिटी से टू, तो इस वाले रेंज में, इस वाले रेंज में माइनस इन्फिनिटी से टू में, माइनस इन्फिनिटी से टू में क्या हो रहा है, जीरो भी आ रहा है ना, ठीक है। तो आपका ये निगेटिव वाला टर्म है, इधर पॉजिटिव वाला टर्म है, पॉजिटिव वाला रेंज है, तो इसलिए गच्चा खा रहे। तो ध्यान रखिएगा इस चीज़ को कि क्यों गलती होता है, यानी कि खटाक से स्क्वायर किए और वही लिख दिए। तो ये चीज़ आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगी, तो मार्क करिएगा स्टूडेंट और नोट डाउन अच्छे से करिएगा, ठीक है, ताकि आप इसी तरह के गलती ना करें, अन्यथा आपके क्वेश्चन ये सब कहाँ पे यूज होते हैं, अक्सर ये कहाँ पे यूज होते हैं, क्वेश्चन बनाने के लिए। ऐसा थोड़ी है कि ये डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, ये आपके बीच बीच वाले क्वेश्चन में यूज होंगे। आप पूरा मेहनत कर लोगे और यहाँ गलती कर दोगे तो पूरे के पूरे जीरो मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक है। तो मेहनत करा पे पानी फिर सकता है। चलिए, तो हमारे स्टूडेंट आज का लेक्चर आपके लिए यहीं तक था। तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलेंगे दोस्तों। अपने ढेरों मित्रों के साथ इस चीज़ को शेयर करें और इसी तरह से MSKBM INSTITUTE का अपना प्यार बनाए रखें, सो that MSKBM INSTITUTE आपके लिए इसी तरह से मेहनत करता रहे और आप लोग अपने एग्जाम में अच्छा करते रहो। Thanks for watching our video student. मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्लास।